Hello and welcome you all to beat the street. आज हम एक स्पेशल सिचुएशन के ऊपर बात करने वाले हैं, Piramal Pharma के Demerger के बारे में बात करने वाले हैं। पीरामल एंटरप्राइज लिमिटेड करके एक कंपनी है जो लिस्टेड है। अभी वहाँ पर एक स्पेशल सिचुएशन अराइज हुई है जिसके तहत वो क्या कर रहे हैं, अपना एक फाइनेंशियल सर्विसेज वाला जो बिजनेस है उसको अलग कर रहे हैं और साथ ही साथ Piramal Pharma लिमिटेड है उसको अलग कर रहे हैं। फाइनेंशियल सर्विसेज में उन्होंने अभी डीएचएफएल को एक्वायर किया है। इसके अलावा उनकी एनबीएफसी और अल्टरनेटिव्स इन्वेस्टमेंट्स के साथ साथ उनका श्रीराम कैपिटल में जो स्टेक है उससे रिलेटेड बिजनेस आता है, जहाँ से करीबन 55% ऑफ द रेवेन्यू आता है। वहीं 45% ऑफ द रेवेन्यू आता है वो उनका जो पीरामल का फार्मा बिजनेस है उससे बिजनेस से ये सारा पैसा रेवेन्यू आता है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं grossly about the Piramal Pharma, क्योंकि वो एक काफ़ी ल्यूक्रेटिव बिजनेस है at a very good valuation currently, और उसी के कारण आज हम ये वीडियो लॉन्च कर रहे हैं। इससे रिलेटेड अगर आपको डिटेल्ड वीडियो देखनी है तो वो अक्टूबर में हमने एक वीडियो लॉन्च करी थी जिसका आई बटन में भी मैं दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप उसे जरूर चेकआउट करें जब ये अनाउंसमेंट हुआ था। और अभी ये एक अच्छे वैल्यूएशन पे मिल रहा है, तो अभी हम इसमें क्या कर सकते हैं उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पहली बार आए हैं तो इसी तरह की स्पेशल सिचुएशंस Fundamental Analysis के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये पूरा आज Piramal Pharma के बिजनेस को भी समझेंगे और साथ ही साथ इसमें क्या अपॉर्चुनिटी बन रही है उसको भी समझेंगे। तो Piramal Pharma में अभी जो एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है उसमें क्या है, 56% पब्लिक शेयर होल्डिंग है, 44% प्रमोटर्स की है पीरामल एंटरप्राइज में, जहां जो बीएसई एनएसई पे लिस्टेड है। इसमें 55% रेवेन्यू इनसे आता है, 55% Piramal Pharma से आता है। 80% Piramal Pharma में अभी भी पीरामल एंटरप्राइज का है, जबकि 20% इन्वेस्टर मतलब कार्लाइल ग्रुप करके है उनका यहाँ पर स्टेक है, जो इन्होंने ऑलरेडी अपना स्टेक जो पीई फर्म को बेचा था उससे रिलेटेड है। इसमें इनके अलग अलग बिजनेसेस हैं, सीडीएमओ हो गया, कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनरिक हो गया, इंडियन कंज्यूमर हेल्थ केयर हो गया, जिसके बारे में हम बात करेंगे। फाइनेंशियल सर्विसेज आपको आगे थिंक समझ में हो गया, आ गया होगा। अब आ जाते हैं हम कि पोस्ट Demerger क्या होगा। तो पोस्ट Demerger में अगर हम बात करें तो 56% पीरामल एंटरप्राइज ये वाली जो कंपनी है वो एनबीएफसी बन जाएगी, जिसमें 56% शेयर होल्डर ही रहेंगे, बट यहाँ पर शेयर होल्डर का जो परसेंटेज है वो 45% हो जाएगा और 20% इन्वेस्टर का है, प्रमोटर का यहाँ पर 35% ही रह जाएगा यहाँ पर, जबकि प्रमोटर 44% पे चल रहे हैं। और इसका जो पूरा है स्ट्रक्चर वो पूरा सिंप्लीफाई हो जाएगा और इनका स्ट्रक्चर होगा जो पूरा फाइनेंशियल फोकस रहेगा, मतलब फाइनेंशियल सर्विसेज फोकस रहेगा। यहाँ पर हम फार्मा पे रिलेटेड बात करेंगे। तो अब स्टार्ट करते हैं Piramal Pharma का बिजनेस एनालिसिस कि वो क्या-क्या करते हैं और क्या-क्या फ्यूचर उसकी एक्सपेक्टेंसी। उससे पहले अगर मैं आपके सामने एक स्क्रीन पर जो प्रेजेंट किया है उसको आप अगर ढंग से समझें कि उन्होंने किस तरीके से एक शेयर होल्डर के लिए एक सिग्निफिकेंट वैल्यू क्रिएट की है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एनुअल रेवेन्यू अगर हम इनके पिछले साल 33 इयर्स का ट्रैक रिकॉर्ड देखते हैं तो 22% से यहाँ पर एनुअली ग्रोथ दिया है कंपनी ने रेवेन्यू के अगर में, 28% नेट प्रॉफिट में, और वहीं annualise return to share holder की बात करें तो 26% यहाँ पर इन्होंने 33 ईयर से एक काफ़ी अच्छी फ्रेंचाइज है जिन्होंने काफ़ी बड़ी एक मतलब लॉन्गर टाइम में बहुत अच्छा वैल्यू क्रिएट किया है। और साथ ही साथ इनके अलावा कंपनी ने शेयर होल्डर्स को भी यहाँ पर डिविडेंड के साथ साथ कैपिटल रेजिंग, बाईबैक के थ्रू और वैल्यू क्रिएट करके दी।
तो अब आ जाते हैं हम डायरेक्ट फार्मा बिजनेस पे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। पीरामल फार्मा को अगर हम समझें तो यहाँ पर हम चार बिजनेस में इसको डिवाइड कर सकते हैं। टोटल रेवेन्यू यहाँ पे आप देख सकते हैं 5776 करोड़ का है और इबिटा मार्जिन काफ़ी डिसेंट, काफ़ी बढ़िया है, 22% का, जहाँ पर 1283 करोड़ रुपए ये इबिटा के रूप में कमाते हैं। चार बिजनेस यहाँ पर निकल के आते हैं। पहला होता है CDMO, complex health hospital generic, Indian consumer health care और जेवी विथ एलर्गन। तो सबसे जो मेजर रेवेन्यू आता है ना वो आता है यहाँ पर सीडीएमओ, और सीडीएमओ के बिजनेस के कारण ही ये पीरामल फार्मा आज एक बहुत ही you know एक बहुत ही सही पोजीशन क्रिएट करता है अगर हमारे को एक फार्मा कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो। और हम इस स्पेशल सिचुएशन के बारे में डिस्कस भी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पीरामल फार्मा में सीडीएमओ का बिजनेस है, उसकी ग्रोथ है वो काफ़ी पोटेंशियल, उसमें काफ़ी पोटेंशियल है, क्योंकि एक तो ये इंडिया में टॉप थ्री में आता है सीडीएमओ बिजनेस। सीडीएमओ बिजनेस पहले क्या होता है वो मैं आपको समझा देता हूँ जिसको नहीं पता है। Contract development and manufacturing organisation, ये क्या करते हैं कि आ, जो हमारी जो दवाई बनती है, हमारी जो मेडिसिन बनती है, उसमें क्या होता है ना कि बहुत सारी फे, बहुत सारी फेजेस होती है जिसके थ्रू उनको गुजरना होता है। तो उसमें phase one, phase two, phase three होती है, उसके बाद एक कमर्शियल प्रोडक्शन होता है। तो उसमें क्या होता है, सीडीएमओ का, का रोल कहाँ आता है, एक होता है सीआरओ जो होता है कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, एक होता है contract developer development and manufacturing organisation. तो रिसर्च वाला क्या करता है, रिसर्च करता है कि यार ये मॉलिक्यूल है जो पर्टिकुलरली इस दवाई के लिए काम आना चाहिए। तो वो जैसे ही रिसर्च करता है उसको नहीं पता है कि बनाते कैसे हैं, इसकी कैपेसिटी कैसे एक्सपेंशन होगी, मैन्युफैक्चरिंग कैसे होगी, तो उसके लिए वो क्या करता है, सीडीएमओ की सहायता लेता है। सीडीएमओ का मेन फोकस होता है कि वो फार्मा कंपनी जो होती है जो इसको बेचेगी ultimately. CDMO main major business होता है B to B business. B to B मतलब बिजनेस टू बिजनेस। ये क्या करते हैं, सीआरओ से खरीदते हैं आ, कि भाई पर्टिकुलर मॉलिक्यूल इस दवाई को इसके लिए ठीक करेगा, ये कैपेसिटी एक्सपेंशन करते हैं। ये phase one, phase two, phase three की जो प्रोसीजर होते हैं, जो इसका आगे भाई यूएसएफडीए का जो अप्रूवल होता है ना, उसमें क्या क्या चीज़ें चाहिए होती है कि फेज़ वन में आ, उस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को हम डाल के देखते हैं कि यार दस लोगों पे ट्राई करके देखते हैं कि यार इनके कुछ साइड इफेक्ट आता है क्या। फिर फेज़ टू में हम सौ लोगों में डाल के देखते हैं, फेज़ थ्री में थाउजेंड्स पे डाल के देखते हैं। इस तरीके की प्रोसीजर होती है यूएसएफडीए के अप्रूवल के लिए। जैसे ही एफडीए का अप्रूवल मिल जाता है तो आप उसका कैपेसिटी एक्सपेंशन कर सकते हैं, आपके पास पेटेंटेड रहता है तो उसके कारण वहाँ पे मार्जिन काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो सीडीएमओ का मेजर फोकस होता है कि यहाँ पर जो आने वाली प्रोसेस है, यहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हम सक्सेसफुल कराएं, और जैसे ही सक्सेसफुल होंगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको एक हायर मार्जिन वाला बिजनेस मिलेगा जो पेटेंटेड होगा, और साथ ही साथ आप टाई अप कर लेंगे एक ऐसी कंपनी के साथ जो इसकी डिस्ट्रीब्यूशन को स्ट्रॉन्ग कर देगी, और आपका काम क्या होगा, आपको उसको मैन्युफैक्चरिंग करके और उसको सप्लाई करना है, एंड दैट्स इट. तो वहाँ पर क्या होता है ना कि मार्जिन काफ़ी अच्छे होते हैं। अगर हम ओवरऑल मार्जिन भी देखते हैं तो twenty two percent margin are very very good in particular segment. इसके अलावा मेजर बिजनेस है जहां से चंक यहाँ से निकल के आता है, और ये वर्ल्ड में थर्टींथ लार्जेस्ट सीडीएमओ प्लेयर है, वो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा है। और यहाँ पर काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है इंडिया में, क्योंकि इंडिया में थर्ड लार्जेस्ट है और ये आने वाले समय में इसको काफ़ी एक्सपेंड करने वाले हैं। क्योंकि अगर हम इनके मॉलिक्यूल्स की बात करें तो अभी मोर देन वन फिफ्टी के लमसम इनके मॉलिक्यूल्स हैं, वो अभी फेज़ वन, फेज़ टू और फेज़ थ्री में पेंडिंग पड़े हैं। तो वहाँ से आने वाले समय में आप देखेंगे करीबन थर्टी मॉलिक्यूल्स हैं जो फेज़ थ्री में है, और फेज़ थ्री में आप मान के चलिए कि फेज़ थ्री में जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं उसका करीबन करीबन you know sixty to seventy percent है वो यहाँ पर करीबन करीबन आगे सक्सेसफुल हो जाते हैं और जिनका you know commercial production होता है। तो वहाँ से अगर हम देखते हैं कि अगर थर्टी में अगर हम सिक्सटी परसेंट भी माने, हम तो इसको दस भी लेके चलते हैं, दस मॉलिक्यूल भी अगर सक्सेसफुल हो जाते हैं then there is a you know there is a बहुत बड़े चांसेस है जहाँ पे काफ़ी अच्छा गेन बनाया जा सकता है। और वही C D M O business काफ़ी लेट स्टेज पे आ, इनकी जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हैं, और उसके कारण यहाँ पर क्या होता है ना कि इनकी जो वैल्यूएशंस है वो काफ़ी हायर हो सकती है अगर यहाँ पर सक्सेसफुल ये मॉलिक्यूल्स हो जाते हैं तो। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पूरा एरिया है जहाँ पर काफ़ी अच्छा पैसा बनाया जा सकता है। इसके अलावा जो दूसरा बिजनेस है वो कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनेरिक का है। कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनेरिक का करीबन global market size 50 billion dollar के लमसम का है और 1669 करोड़ का है। इनका क्या है कि वर्ल्ड में अगर हम बात करें कि वर्ल्ड में अगर इनके इनहेल्ड एनेस्थीसिया करके इनका जो मेन मेजर प्रोडक्ट है वो आता है और वो फोर्थ लार्जेस्ट है वर्ल्ड में अगर हम ग्लोबल में बात करें, और यूएस में मार्केट लीडर है। तो आप समझे कि ये एक ऐसा बिजनेस है कॉम्प्लेक्स हॉस्पिटल जेनरिक में एनेस्थीसिया करके जो होता है वो इनहेल्ड एनेस्थीसिया ये इन्होंने लॉन्च किया है। तो वो उसमें क्या है ना काफ़ी हाई एंट्री बैरियर है, हर कोई उसमें घुस नहीं सकता है। तो उसके कारण क्या होता है ना कि वहाँ पर भी काफ़ी हाई एंट्री बैरियर्स हैं और जो दूसरे बिजनेस हैं जैसे सी डी एम ओ के जो मॉलिक्यूल्स इनके पास हैं उसका पेटेंट इनको मिलेगा, तो वहाँ पर ये दोनों जो हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग आप कह सकते हैं मार्जिन्स वाले बिजनेस हैं और उसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ आपको दिख सकती है। हाई एंट्री बैरियर होने के कारण इंजेक्टेबल्स में ये आगे और दूसरी अगर नई चीज़ों को करते हैं तो वहाँ पर भी काफ़ी अच्छे ग्रोथ के पोटेंशियल यहाँ पर बनते हैं। इसके अलावा जो थर्ड ब्रांड है वो Indian consumer health care. Indian consumer health care में क्या क्या आता है, तो आपने अगर सेरिडोन सुना होगा तो वो Piramal Pharma का ही ब्रांड है। तो क्या करते हैं ओटीसी, ओटीसी प्रोडक्ट्स जो होते हैं, ओटीसी मतलब क्या होता है ओवर द काउंटर, जिसमें आपको प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं पड़ती, वो होते हैं ओटीसी प्रोडक्ट जिनको आप कोई भी मेडिकल की दुकान पे जाके आप वैसे ही खरीद सकते हैं। तो वो आ जाता है इंडियन कंज्यूमर हेल्थ केयर में, उसका मार्केट है six to ten billion dollar और ये इंडिया में इलेवंथ रैंक पे रैंक करते हैं। तो वहाँ से 500 करोड़ का करीबन इनका रेवेन्यू निकल के आता है। और उसमें क्या है ना कि अभी ये क्या कर रहे हैं कि प्रिस्क्राइब्ड जो मेडिसिन होती हैं उसमें भी एंट्री लेने की सोच रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा पोटेंशियल है। पहले तो इनके पास पूरा डिस्ट्रीब्यूशन सेटअप है, इसके अलावा इन्होंने इनके पास है ना जो ओटीसी वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें सब अलग अलग जो प्रोडक्ट्स हैं उसमें काफ़ी अच्छी मार्केट लीडरशिप रखते हैं और ओवरऑल पूरे ग्लोबल ब्रांड्स में भी इलेवंथ नंबर पे है इंडिया में, मतलब ग्लोबल में नहीं, इंडिया में इलेवंथ में ओटीसी सेगमेंट में है। तो ये अपने आप में काफ़ी बड़ा नाम और काफ़ी बढ़िया बढ़िया प्रोडक्ट इनके पास ऑलरेडी हैं, जिसको अगर मैं आपको हाईलाइट करूं तो इंडियन कंज्यूमर हेल्थ केयर में अगर हम बात करें तो इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं सेरिडोन इनका आ जाता है, स्किन केयर में लेक्टोकेलामाइन आ जाता है, वीएमएस में अगर हम बात करें सुप्राडिन आईपिल आइनो वुमेन हेल्थ केयर में आ जाता है और काइंड किड्स वेलनेस में अगर बात करें तो लिटिल, तो इन्होंने काफ़ी डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट्स को एक्वायर किया है। और टॉप फाइव सेगमेंट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके के इनके पास प्रोडक्ट्स हैं। और इमर्जिंग और एस्टेब्लिश्ड इमर्जिंग एस्टेब्लिश्ड ब्रांड की बात करें तो इतने सारे ब्रांड्स ऑलरेडी इनके पास हैं। तो काफ़ी ट्वेंटी वन ब्रांड्स का इनके पास डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है जो अलग अलग कैटेगरी में है। और उसके कारण क्या होता है ना कि आपका मार्केट जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी बढ़ जाता है। तो अगर मान लीजिए कि आपकी अगर स्किन केयर में आपने और कुछ नया लॉन्च किया तो आपके पास ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूशन है, तो आपको केवल उसमें वहाँ पर एक ब्रांड और पुश करना है, तो वहाँ से ऑपरेटिंग लेवरेज काफ़ी हाई होता है और उसके कारण ग्रोथ काफ़ी फास्ट होती है और साथ ही साथ आपको उसमें ज़्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ता है। तो वहाँ से एक पॉसिबिलिटी यहाँ पर भी निकल के आती है। तो पीरामल फार्मा की अगर हम तीनों बिजनेस की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर काफ़ी बड़ा पोटेंशियल निकल के आता है। साथ ही साथ ये अगर इस सेगमेंट में बात करें हम इंडियन कंज्यूमर हेल्थ केयर में, तो यहाँ पर क्या करते हैं, ये आउटसोर्सिंग और असेट लाइट मॉडल पे फोकस करते हैं, ताकि क्या होना कि केवल इनका केवल इनका ब्रांड होता है और साथ ही साथ थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग होती है, डिस्ट्रीब्यूशन अब भी अलग होता है, सीएफए के साथ काम करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन आउटलेट, और इस तरीके से माल पहुँच जाता है। तो इनको इनका केवल ब्रांडिंग होती है और उसके कारण क्या होता है ना, वहाँ पर भी एक अच्छा मार्जिन बन जाता है, क्योंकि असेट लाइट मॉडल है तो आपको खुद की मैन्युफैक्चरिंग सेटअप नहीं करनी होती है और वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा मार्जिन बन जाता है। तो अगर हम बात करें तीनों बिजनेस की एज ए होल, तो मार्जिन काफ़ी अच्छे हैं। और आगे अगर इनकी गाइडेंस की बात करें तो ट्वेंटी एट, ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी एट परसेंट का गाइडेंस है। अभी जो ट्वेंटी टू परसेंट चल रहा है, ये बोल रहे हैं कि आने वाले समय में ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी एट परसेंट तक जा सकता है, तो वो भी कहीं ना कहीं एक सपोर्ट करता हुआ नजर आता है। अब तीनों बिजनेस के अगर हम डाइवर्सिफिकेशन को समझें तो यहाँ पर आपको डाइवर्सिफिकेशन मिल जाएगा कि सी डी एम ओ, साथ ही साथ कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनेरिक्स और कंज्यूमर हेल्थ केयर। तो इनका जो सबसे बड़ा सेगमेंट है वो वापस सी डी एम ओ है। वहाँ पर आप रेवेन्यू बाई सर्विसेज देखते हैं तो कमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग से सबसे ज़्यादा, जहाँ पर सबसे ज़्यादा मार्जिन होता है। इसके अलावा डिस्कवरी सर्विसेज में इनका पाँच परसेंट शेयर है, डेवलपमेंट सर्विसेज में भी ट्वेंटी सेवन परसेंट है। वहीं जियोग्राफिकली वाइज देखिए तो सबसे बड़ा चंक आता है यूएस से, जहाँ पर भी काफ़ी बड़ा इनका you know market share है। इसके अलावा जो आता है फिर बाकी यूरोप, इंडिया, जापान से। रेवेन्यू कस्टमर टाइप की बात करें तो क्योंकि इनका बी टू बी सेगमेंट है ये, यहाँ पर बी टू सी कुछ भी नहीं होता है, तो बी टू बी में यहाँ पर big pharma, generics, emerging biopharma और अदर्स करके बिजनेस आता है। रेवेन्यू अगर हम सेगमेंट वाइज बात करें हॉस्पिटल जेनेरिक की, जहाँ पे इनहेलन इनहेलेशन एनेस्थीसिया करके आता है और इंजेक्टेबल की जो इनकी स्पेशलिटी है वो आती है, यहाँ पे पेन मैनेजमेंट और ये सारी चीज़ें होती हैं, उनमें मेजर इनका आता है इनहेलेशन इनहेलर वाला, इन, मतलब इनहेलेशन एनेस्थीसिया। वहीं अगर जियोग्राफी वाइज बात करें तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा डाइवर्सिफिकेशन है, बट कंज्यूमर हेल्थ केयर का मैंने ऑलरेडी बताया जहाँ पे आठ परसेंट से रेवेन्यू आता है और वहाँ पर भी अच्छा खासा डेवलपमेंट आने वाले टाइम में प्लान कर रहे हैं। तो ये पूरा हो जाता है इनका कंपनी का डाइवर्सिफिकेशन। वहीं अगर हम कंपनी के लॉन्ग टर्म ट्रैक रिकॉर्ड की बात करें, क्योंकि क्या होता है ना कि यार इंडिया में कोई मतलब अगर हम लॉन्गर टर्म में देखते हैं तो बहुत कम प्रमोटर होते हैं जो successfully you know value create कर पाते हैं। और यहाँ पर इन्होंने क्या किया था, अगर हम फाइनेंशियल ईयर इलेवन से बात करें फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी तक की, जो इन्होंने दो हज़ार दस में इन्होंने एक अपना बिजनेस बेचा था, उसके बाद से इन्होंने कंसिस्टेंट ग्रोथ दी है। अगर नाइन इयर्स की रेवेन्यू की अगर की बात करें तो वहाँ फिफ्टीन परसेंट केगर है, जो बहुत ही कम कंपनीज you know sustain कर पाती है। इसके अलावा सीडीएमओ बिजनेस में आप देखेंगे थर्टीन परसेंट का केगर है, कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनरिक में नाइनटीन परसेंट का केगर है, वहीं इंडियन कंज्यूमर हेल्थ केयर में फोर्टीन परसेंट का केगर है। तो ओवरऑल अगर हम मार्केट देखते हैं तो एक काफ़ी अच्छी ग्रोथ यहाँ पर ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है। इसके अलावा इबिटा मार्जिन की बात करें तो इबिटा मार्जिन आप देख सकते हैं इलेवन फाइनेंशियल ईयर इलेवन में जहाँ सात सेवन परसेंट के लमसम हुआ करता था, वहाँ पर काफ़ी अच्छी सिनर्जीज इन्होंने हाई मार्जिन प्रोडक्ट्स को केटर करके लिए, कैपेसिटी यूटिलाइजेशन को बढ़ाया है, बैकवर्ड इंटीग्रेशन किया है, ताकि इनकी जो dependency over the China raw material जो करीबन बहुत कम हो चुकी है, फिफ्टीन परसेंट के लमसम है, जहाँ से इनका रॉ मटीरियल चाइना से आता है, और वो भी आने वाले समय में ये कर रहे हैं कि और बैकवर्ड इंटीग्रेशन करके उसको उसकी जो डिपेंडेंसी है वो कम की जा सके। वहीं अगर हम बात करते हैं कंपनी का जो इबिटा है वो पहुंच चुका है ट्वेंटी सिक्स परसेंट, जो कि काफ़ी हायर है इस पूरे सेगमेंट में। और इबिटा केगर की बात करें तो थर्टी थ्री परसेंट का केगर यहाँ पर दिया है। तो ये कंप्लीटली अपनी ग्लोबल और डोमेस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन जो नेटवर्क है उसको लेवरेज कर रहे हैं। और एक इंटीग्रेटेड सीडीएमओ ऑफरिंग की अगर हम बात करें जो काफ़ी स्टिकी नेचर का बिजनेस होता है उसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं, जहाँ पे मार्जिन भी हायर होते हैं और ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होती है। तो ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर चार सेगमेंट हैं जहाँ से रेवेन्यू आने वाले समय में आने वाली है। तो फार्मा में 58% इनका पूरा शेयर है, 34% complex health generic, Indian consumer वापस से बता आठ परसेंट, और जेवी विद एलर्गन है जहाँ पर भी 393 करोड़ का है। और ये ऑप्थेमोलॉजी में आप कह सकते हैं कि इंडिया में फास्टेस्ट लीडर हैं। ऑप्थेमोलॉजी, अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ तो I am so sorry, but वो जो भी है उसमें यहाँ पर ऑप्थेमोलॉजी है, उसमें यहाँ पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। उसके वो अभी हम कवर नहीं कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो है ना बड़ा चंक, सबसे बड़ा चंक जो है यहाँ से आता है। ये 49% का इनका जेवी है और आने वाले समय में देखना होगा कि किस तरीके से ग्रो होता है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो बिजनेस है वो सीडीएमओ बिजनेस है, जिसके कारण जो है ना अभी you know ये अभी शेयर करीबन twenty seven, twenty eight hundred, three thousand तक भी जाके आया था। वहाँ से अगर हम वापस अभी देखते हैं तो टू थाउजेंड के करीबन शेयर की प्राइस है जो अभी चल रही है, और उसके कारण ये काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन में आ जाता है। और उसके कारण अगर हम देखें कि अगर आपको ये इस प्राइस रेंज के अंदर यहाँ पर काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी देता है, तो अपने फाइनेंशियल जो भी है आपके सलाहकार हैं उनसे, फाइनेंशियल एडवाइजर से आप पूछें। This video is for educational purpose. आपको अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, और अगर आपको पूरा बिजनेस एनालिसिस समझ में आया तो इसमें कमेंट करना ना भूलें कि आने वाले हम किस तरीके की इस तरीके से स्पेशल सिचुएशन आपको पसंद है या नहीं। Thank you so much, bye bye.